हे व्हाट्सअप गाइस कैसे हो आप लोग? हम फिर वापस आ गए हैं आपके सामने एक नए वीडियो के साथ। गाइस अगर आप इसी तरीके के वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, comment बॉक्स में अपने सुझाव शेयर करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के पहले वीडियो को देखते हैं, फिर करते हैं वीडियो के बारे में आखिरी में बात।
यूएई का एक बहुत बड़ा एक अच्छा रिलेशनशिप है भारत के साथ भी और पाकिस्तान के साथ भी, इसलिए ये मेरा अनुमान है, ऐसा मैं सोचता हूँ कि इसलिए यूएई को बोला होगा कि आप जाके दोनों मुल्कों से बात करिए। लेकिन इसमें अ वर्ड ऑफ कॉशन ताहिर साहब, जो मैं कहना चाहता हूँ कि ये पहली बार नहीं है जब ऐसा हुआ है, ये पहली बार नहीं है सब, ऐसा कई बार पहले हो चुका है। ये सीज फायर पहला नहीं है, ये बातचीत का सिलसिला पहला नहीं है, ये तिजारत की बातें पहली नहीं है, ये यू नो मोहब्बत और अमन की बातें पहली बार नहीं हो रही हैं, ये कई बार ये बनी रहें इसके लिए ये जरूरी है, क्योंकि देखिए बात तो यही है कि जब तक हमारे जो मसले हैं और दोनों की पोजीशंस इंडिया और पाकिस्तान की ऐसी पोजीशंस हैं कि इसमें कॉम्प्रोमाइज करना, अगर कोई जादूगर हो जो कि कोई ऐसी डील निकाल दे कि जो दोनों को मंजूर हो जाए और दोनों जाके अपने लोगों को कन्विंस कर लें ताहिर साहब, तब तो बात बनेगी, वरना मेरे नजदीक कोई ऐसी डील नहीं है या कोई ऐसा प्लेटफॉर्म नहीं है जहां पे ये जो पीस है बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान ये लॉन्ग टर्म रहेगा। ये मेरी सोच है।
आप ठीक कहते हैं, चूंकि इस तरह की पहली बार सूरत हाल नहीं बनी, बहुत पहले बहुत सारी सिचुएशंस आई, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो किसी न किसी टेररिस्ट एक्ट, किसी प्रॉक्सी टेररिज्म की वजह से जो पाकिस्तान से इन्वोक हुई और प्रवोक हुई, उसके बाद वो सूरत बिगड़ जाती थी। और प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने गौरव भाई वाज़ेह तौर पर कहा था कि बारूद और गोली की फ़ज़ा में डिस्कशन नहीं हो सकती, लेकिन अब डिस्कशन हो रही है। वाटर ट्रीटीज़ दो साल से रुका हुआ था, उस पर बातचीत होना वो भी अब हो रही है। इसके साथ साथ प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने दो रोज़ पहले ही बेस्ट विशेस की ट्वीट की है प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की कोविड जो सिचुएशन बनी है उनकी फैमिली की, उनकी मिसेस की। तो इससे लगता है कि एक बार फिर बातचीत तो चल रही है, हालात तो चल रहे हैं। आपने जो कॉशनरी एक एलिमेंट हमें दिया कि असल में इसका आगे डिस्कोर्स क्या होता है ये देखने वाली बात है। लेकिन सर आपने पिछले शो में भी कहा था कि जो पाकिस्तान के अपने इकनॉमिक हालात हैं वो अब शायद मजबूर करेंगे पाकिस्तान को पीस की मेज़ पर बैठने के लिए।
ताहिर साहब ये एक बात सच है, लेकिन इसका दूसरा पहलू भी है कि पाकिस्तान में एक ऐसा एक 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 तबका है which benefits from war और टेंशंस विद इंडिया। वो उन, उनका एक उनका एक मौजू है, एक उनका नैरेटिव है जो कि वो लोग आगे चलाते हैं। जैसे कि इंडिया में ना, मैं आपको बताता हूँ कि एग्जांपल देता हूँ छोटा सा ताहिर साहब, जैसे इंडिया में अगर प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी हैं, उन्होंने बोला कि फौज ये नहीं करेगी और फौज को हुक्म दे दिया कि आप ऐसा नहीं करेंगे, फिर मौत आ जाए, दुनिया उथल पुथल हो जाए, फौज वो नहीं करेगी, क्योंकि ये फौज है ही नहीं ऐसी इंडियन आर्मी। एक बार प्राइम मिनिस्टर के, प्राइम मिनिस्टर भी बड़ी बात है ना, डिफेंस मिनिस्टर के यहाँ से ऑर्डर आ गए, कहानी खत्म, that is the last word. और कोई भी डेमोक्रेटिक कंट्री में, अमेरिका में भी ऐसी होता है, हर जगह ऐसी होता है।
पाकिस्तान में कुछ नहीं पता, आज इमरान खान से बात हो रही है, अगर नरेंद्र मोदी जी चले जाते हैं पाकिस्तान या इमरान खान इधर आ जाते हैं, कुछ भी आगे बात हो जाती है, ये बात आगे बढ़ जाती है। मैं ये पूछना चाहता हूँ कि क्या is everybody on the on the same page? क्योंकि यही बात कारगिल में भी हुई थी, वाजपेयी जी गए थे वहां पे, तो वहां पे फिर उसके बाद कारगिल का हादसा हुआ। जब, जब भी कुछ होता है, नरेंद्र मोदी जी गए, फिर उड़ी हो गया, फिर you know दस चीजें और हो गई यहाँ पे पीछे, पठानकोट हो गया। तो मेरा ये कहने का मतलब है कि मुझे सबसे बड़ा जो जो खदशात दिमाग में है या जो जो मेरे डाउट्स हैं, जो जो मुझे डर है इस चीज का, वो ताहिर साहब सिर्फ ये है कि is everybody in Pakistan on the same page, is the military on the same page, are the intelligence agencies on the same page? जो उनके फिरका परस्त लोग हैं, जो जो उनके जो उनके लोग हैं जिनके बड़े बड़े you know following है स्ट्रीट पे, राइट? मौलाना फजलुर रहमान वंस इन अ वाइल वो ठीक ठाक बात कर देते हैं, लेकिन बाकी सब लोग जो हैं, are they on the same page? क्योंकि कोई अगर चलिए इमरान खान, let's say Imran Khan के गले में फांसी है, इमरान खान कहते हैं सब मैं तो इतना डूब गया हूं, मुझे भारत से बात करनी है, मेरी मजबूरी है, चलिए इमरान खान मान गए, but is the army on the same page? Is is everybody on the same page? जब तक ये सेम पेज पर पूरा मुल्क नहीं होगा भारत के साथ बात करने के लिए, तब तक ये सक्सेसफुल नहीं होगा। क्योंकि अगर एक अगर कुछ ऐसी चीज हो जाती है खुदा ना खास्ता, और ये बात हमें क्योंकि कई बार हो चुकी है ताहिर साहब, मैं इसलिए कह रहा हूं, मैं कोई मायूसी नहीं फैला रहा इधर, मैं कोई ऐसी कोई बात नहीं कह रहा, लेकिन मैं आपको दिल की बात बता रहा हूं कि ऐसा कई बार हो चुका है और अगर कुछ ऐसा होता है then we'll be back to square one and even worse, even worse than today.
आप ठीक कहते हैं। देखिए, जहाँ तक एक पेज पर होने की बात है, मैं तो समझता ही नहीं कि इमरान खान में इतनी एबिलिटी या कैपेबिलिटी है कि वो ख़ुद से इस तरह की बात कर सके। आपको और मुझे याद है कि एक महीना पहले तक तो वो उसी तरह की हेट्रेड ट्वीट्स भी दे रहे थे। जब से chief the army staff Pakistan Qamar Javed Bajwa ने पीस पीस की बात कहना शुरू की, उसके बाद नैरेटिव बदलना शुरू हुआ। तो लगता है कि फ़ौज तो इनके साथ है, बल्कि फ़ौज की वजह से ही ये ऐसी ज़ुबान बदल रहे हैं, यानी पाकिस्तान के हुकाम। दूसरी तरफ मैं गौरव भाई ये देखता हूँ कि ख़तरा यह है कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के अंदर कुछ रोग एलिमेंट्स कोट अनकोट हमेशा रहते हैं, जो सम टाइम जो जो अंदर है पाकिस्तान आर्मी के अंदर जो फ्रिक्शन है वो सबको पता है दुनिया भर में, उसमें से कई लोग कुछ भी कर सकते हैं। और थर्डली एक और बात भी है कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी या भारत की ये वाली सरकार अब आसानी से टॉक पे आमादा नहीं हो सकती थी जब तक उन्हें कोई इंटरनेशनल स्टेक होल्डर्स की एक तरह से इंश्योरेंस ना हो या इशारे ना हो। आप इन बातों को कैसे देखते हैं?
बिल्कुल आपने बिल्कुल ठीक बात कही ताहिर साहब। दो तीन बातें और हैं इसमें कि एक तो कि इंटरनेशनल कम्युनिटी कोई गारंटीज दे, जो कि वाज़े तौर पे जिसको कहते हैं रिटन गारंटीज या कुछ किसी इस तरफ़ की गारंटीज कि पाकिस्तान कोई ऐसी हरकत नहीं करेगा। जब पाकिस्तान, फिर इसमें यह नहीं हो सकता कि पाकिस्तानी कल उठ के बोलेंगे साहब ये तो हमारे you know non state actors थे। नॉन स्टेट एक्टर्स नहीं, अगर वो पाकिस्तानी सिटीजन है तो पाकिस्तानी स्टेट की ज़िम्मेदारी है, फिर वो बम्बई जैसा कांड नहीं कर सकता या कोई ऐसी चीज़ नहीं कर सकता, कोई ऐसा बहुत बड़ा हादसा जो हो गया, ट्रेजेडी हो गई जिसको मुझे कहना चाहिए, लोग मारे गए, ऐसा नहीं हो सकता। क्योंकि फिर उसके बाद ये जो सरकार है बीजेपी की, ये दुगनी ताकत से वापस हिट बैक इसलिए करेगी क्योंकि इस पीस प्रोसेस में आप आप एक बात समझ लीजिए कि जो इंडिया में मूड है ना ताहिर साहब इस वक्त, जो इस वक्त मूड है पाकिस्तान के खिलाफ, वहाँ पे पाकिस्तान के ऊपर अटैक करता है अगर इंडिया, कोई बालाकोट टाइप की स्ट्राइक करती है तो उससे पॉलिटिकल कैपिटल बनती है, और अगर अमन और चैन और शांति की बात करता है तो उससे पॉलिटिकल कैपिटल खर्च होती है। अगर नरेंद्र मोदी जी एक्चुअली पीस की बात कर रहे हैं और नेक ख्वाहिशात भेज रहे हैं इमरान खान को कि आप ठीक हो जाएँ, आपको कोरोना हुआ है, तो वो अपनी पॉलिटिकल कैपिटल टेबल पे रख रहे हैं, जो कि बहुत ज्यादा है नरेंद्र मोदी की। I think after independence Bharat का कोई ऐसा लीडर नहीं हुआ है जिसकी इतनी जबरदस्त पॉलिटिकल कैपिटल है जितनी नरेंद्र मोदी की, लेकिन वो उन्होंने लगा दी। लेकिन अगर कुछ होता है फिर वो वापस पॉलिटिकल कैपिटल को लेने के लिए, फिर वापस लोगों में विश्वास दिलाने के लिए कि we are still strong and we can hit back, फिर वो बालाकोट इंटू टेन होगा। मैं ये कहना चाह रहा था, क्योंकि ये पाकिस्तान में ना आए।
तो गाइज़ ये वीडियो यहाँ पर होता है ख़त्म। आप यहाँ से ये वीडियो छोड़कर जा सकते हैं। तो पाकिस्तानी मीडिया में आपको पता है एक ओवर एक्साइटमेंट दिख रहा है प्राइम मिनिस्टर मोदी के लेटर के बाद। जो ओवर एक्साइटमेंट दिख रहा है उसमें पाकिस्तानी मीडिया ने यहाँ तक कि पाकिस्तान इंडिया की सीरीज़ तक का शेड्यूल फिक्स कर दिया है। मतलब वर्ल्ड कप के पहले पाकिस्तान भारत का एक टी ट्वेंटी सीरीज़ हो गई, ऐसा पाकिस्तानी मीडिया ने दावा किया है। तो आपको पता है प्राइम मिनिस्टर मोदी ने पहले इमरान खान को जब कोरोना पॉजिटिव हुए थे उसके बाद एक वे मतलब रिकवरी के लिए वेल विशेस ट्वीट किया था। उसके बाद तेईस मार्च को उन्होंने एक लेटर लिखा जिसमें पाकिस्तान डे की उन्हें बधाइयाँ दी और बहुत जल्दी भारत पाकिस्तान रिश्ते को सुधारने को कहा। इसी बात को लेकर ताहिर गोरा जी और मेजर gaurav Arya जी के बीच डिस्कशन हो रहा था और मेजर gaurav Arya ने क्लियरली बहुत आसान शब्दों में बता दिया कि पाकिस्तान को समझना होगा कि ये prime Minister Modi के साथ आप धोखा नहीं कर सकते। अगर आप धोखा करेंगे तो prime Minister Modi को बहुत स्ट्रांगली जवाब देना पड़ेगा, क्योंकि prime Minister Modi पाकिस्तान के साथ दोस्ती कर रहे हैं तो वो बहुत बड़ी मतलब एक अपने जो वोटर्स हैं, जो इंडियंस हैं, उनके साथ मतलब एक कंप्रोमाइज़ करके दोस्ती का हाथ बढ़ा रहे हैं। और इसमें अगर वो इमरान खान अगर धोखा देते हैं तो डेफिनेटली prime Minister Modi को इतना कड़ा जवाब देना पड़ेगा कि उन्हें उनका विश्वास फिर से जीतना पड़ेगा कि ये मेरी गलती थी। तो दोस्तों आपको क्या लगता है, वैसे तो आपको भी पता है कहीं ना कहीं से तो शुरुआत करनी ही पड़ेगी, चाहे भारत पाकिस्तान दोनों कितना भी लड़ लें, कितना भी वॉर कर लें, कुछ भी कर लें, आपको आखिरी में आकर तो टेबल पर बैठना ही पड़ेगा, चाहे कुछ भी हो जाए। तो आपने देखा मेजर gaurav Arya ने यही समझाने की कोशिश की। अब देखते हैं कि पाकिस्तान में जो अदर पावरफुल सोर्सेज हैं, आप समझ सकते हो आर्मी और प्राइम मिनिस्टर एक ही बेंच पर है कि नहीं है, क्योंकि भारत में तो प्राइम मिनिस्टर का ही मतलब उसूल चल, मतलब जो एक्शन रहेगा वही चलेगा, यहाँ तो आर्मी ऐसा कुछ है नहीं। तो अब देखते हैं क्या होता है। हालांकि आपने इनका वीडियो सुना, बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया इन्होंने भारत पाकिस्तान के बीच जो भी पीस डील है, और इसमें बेसिकली है तो अमेरिका ही, आप कुछ भी कह लें अमेरिका ही है मेन किरदार। तो दोस्तों ये वीडियो यहाँ पर होता है ख़त्म। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें।